कोशी कला पुलिस ने अपराद और अपराधियों पर लगाम लगाने की कड़ी में एक और सफलता हासिल करते हुए एक अवियुक्त को तमंचा सहित गिरफसार किया है ठाना कोशी कला में हुई एक प्रैस वारता में छेतरा दिकारी चाता जगदिस काली रमन ने बताया कि कोशी पुलिस ने नगर के इदगाह तराए के समीप एक अवियुक्त इमरान पुत्र इसलाम निवासी कोशी कला को एक तमंचा एक कार्टूस और चारह जार तथा एक में दो व्यक्ति आरिफ पुत्र नूर दिन प्रति सद्दाम पुत्र वहीद निवासी कोशी कला नाम की प्रकास में आए हैं फुलिस उनकी तलास में जुट गई है वहीं पुलिस ने इमरान को सम्वंदित धारों के तहत जेल बेज़ दिया है थाना कोशिकला की टीम ने अब धिकुत को करिफतार किया है जिस पर लूट का मुकदमा पहले से बेले लूट के मुकदमें वांचे चल रहा था और इदगा तिराये पर सूचना में थी मुक्वित द्वारा हमें कि एक वेक्ति महां पे काली बन्यान में खड़ा हुआ है औ इसने अपना नाम इमरान कुरेशी बताया और जब इसकी तलाशी ली गई तो एक 315 बोर का तमंचा और एक अदत जिंदा कार्तूस इसकी जेब से मिला और 40,000 रुपे नकद इससे मिले हैं साथ में एक वीगो का मोबाइल है जो इसके पास से तलाशी के टाइम मिला है और अब्यर्स अपरादी है और ये लूट में पहले से वांचित था और इसको पुलिस के लिए बड़ी सफलता है और इसके दो साथी अभी वांचित चल रहे हैं उस पे भी पुलिस नजर बनाए हुए लगातार उसमें टीमें जविश दे रही है इसके दो साथी है आरिव और सद्दाम जो लूट की घटनाओं में वांचित हैं और पुलिस के लिए सफलता है इससे जो इस तरह किया पुरादी है विश्य गंजा का जाते हैं इसके जो साथी हैं अभी अभी वो पकड़ में नहीं आए हैं हाला कि हमने चेकिंग अभियान चलाया था अलगला घरों में दबिश दी गई जो ठिकाने में पता लगे थे दो साथी भी इसके वांचित हैं और जल्दी ही फुलिसन को पकड़ लेगा इसके पात से 40,000 रुपे नकद मिले हैं तोरी का मॉबाइल मिला है और एक 315 बोर का तमंचा एक जिंदा कार्थूस मिला है और इसने खुद कबूला है कि इसके दो साथी हैं जो इस तरीके से लूट करते हैं और जल्दी उनको पकड़ा जाएगा